नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime Tv, मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूँ पहाड़ समाचार। प्रदेश भाजपा के तीन दिवसीय चिंतन शिविर से लौटे मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत को अचानक दिल्ली से बुलावा आ गया। बुधवार को मुख्यमंत्री के कई कार्यक्रम तय थे। ये सभी कार्यक्रम रद्द कर मुख्यमंत्री बुधवार को दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री को भाजपा संगठन की ओर से बुलाया गया है, हालांकि इसकी ठोस वजह नहीं बताई जा रही है। सूत्रों का मानना है कि केंद्रीय नेतृत्व मुख्यमंत्री से उपचुनाव को लेकर आगे की रणनीति तय कर सकता है। तो चुनावी रणनीति पर चर्चा करने के लिए तत्काल प्रभाव से तीरथ सिंह रावत के तमाम कार्यक्रमों को रद्द करते हुए दिल्ली के लिए बुलाया गया है और उन पर उसको लेकर पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। जिस तरह से 2022 में उसको लेकर मंथन जो है वो लगातार भाजपा में जारी है, वहीं उत्तराखंड में भी चुनाव है। इसको लेकर ही तीरथ सिंह रावत को सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि चर्चा करने के लिए बुलाया गया है। कई अहम चीजों को लेकर रोड मैप तैयार करने को लेकर 2022 के चुनाव को लेकर बात हो सकती है। उत्तराखंड में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के एक सौ चौरानवे नए मामले सामने आए हैं। वहीं एक मरीज की मौत हुई है। इसके अलावा आज दो सौ सैंतीस मरीज ठीक भी होने के बाद घर भेजे गए हैं। प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख उनतालीस हजार नौ सौ तैंतीस हो गई है। इनमें से तीन लाख चौबीस हजार चार सौ छाछठ लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या बाईस सौ पैंतालीस पहुंच गई है। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक कुल सात हजार पचानवे लोगों की जान जा चुकी है। तो बीते 24 घंटे में दो सौ सैंतीस मरीज ने अपनी जान गंवाई है। कोरोना में लगातार मामले घट रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो मृतकों की संख्या है वो सात हजार पचानवे पहुंच गई है। उत्तराखंड में भीषण गर्मी का प्रकोप जारी है। मानसून को दस्तक दिए दो हफ्ते से अधिक हो चुके हैं, लेकिन पिछले कई एक सप्ताह से ना के बराबर बारिश हुई है, जिससे उमस भी बढ़ गई है। हालांकि मौसम विभाग ने शुक्रवार को प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। खासकर पहाड़ों में मौसम खुशवारियां बढ़ा सकती है। प्रदेश में ज्यादातर इलाकों में मौसम शुष्क और है और तापमान में इजाफा हो रहा है। दिन में कहीं-कहीं हल्की बादल दिख रहे हैं, मगर बारिश नहीं हो रही है, जिससे ज्यादातर इलाकों में तापमान सामान्य से तीन से पांच डिग्री सेल्सियस तक ऊपर चढ़ गया है।
अल्मोड़ा के चितई में स्थित प्रसिद्ध गोलू मंदिर में हर साल देश विदेश से लाखों की संख्या में धार्मिक पर्यटक पहुँचते हैं, लेकिन इस चितई बाजार में पर्यटकों के लिए एक पब्लिक शौचालय तक उपलब्ध नहीं है। देश में स्वच्छ भारत अभियान के प्रचार में भाजपा सरकार ने करोड़ों रुपए प्रचार में तो खर्च किए, लेकिन जन सुविधा जस की तस बनी हुई है, जिससे लोगों को भारी असुविधा का सामना करना पड़ता है। चितई के स्थानीय लोगों का कहना है कि यहाँ लाखों की संख्या से संख्या में बाहर से पर्यटक पहुँचते हैं, लेकिन पब्लिक शौचालय की सुविधा यहाँ उपलब्ध नहीं होने के कारण उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। शौचालयों में से यहाँ एक भी उपयोग नहीं हो रहा है। हालाँकि दो शौचालय उपलब्ध है, लेकिन एक भी उपयोग में नहीं आ पा रहा है।
यहाँ पर जो है ये शौचालय बहुत पुराना है, तो इसको जो है हमने फिर पर्यटन को दिया था कि सरकार को, शासन को दिया था कि इसको बनाया जाए, जीर्णोद्धार किया जाए। उसके बाद इसका जीर्णोद्धार भी हुआ। चितई जो है गोलजू का विश्व प्रसिद्ध मंदिर है। यहाँ पर पूरे देश से, पूरे विश्व से, बाहर से भी लोग आते हैं, पर्यटन के लिए आते हैं, लेकिन शौचालय के लिए सब लोग परेशान रहते हैं। कभी नीचे कभी ऊपर, इधर उधर घूमते रहते हैं। होटल में जिसके पास है वो कभी अपने होटल में थोड़ा बहुत करा देते हैं, बाकी लोग ऐसे ही इधर उधर भाग जाते हैं।
आपसे कहना चाहूँगा, आप खुद देखिए कि कितनी गंदगी से परी पटा हुआ है, देखिए, है ना। तो अब प्रशासन आता है, हर अधिकारी प्रशासन से यहाँ आता है, लेकिन इस पर नज़र किसी की नहीं पड़ती है। अब यहीं पे एक शौचालय ये है, एक शौचालय पचास मीटर नीचे है, वो करीब पंद्रह से बीस लाख लागत का बना हुआ है, लेकिन उसकी स्थिति भी ऐसी ही है, बंद भी बंद, ताला लगा पड़ा है, बंद पड़ा हुआ है।
ये स्थानीय यहाँ पे जो है ये लाखों रुपए की जो यहाँ पर ये शौचालय बना हुआ है, तो इसमें जो है हमारे जिला प्रशासन भी कहिए इसमें उसका भी इसमें मतलब वही वो नहीं है, देख रेख के अभाव में जो है ऐसे छूटा पड़ा हुआ है। और न इसमें स्वच्छक है, न सफाई कर्मचारी है इसमें, और इसका कोई देख रेख नहीं है। और इतना मैं बीस लाख की कम से कम ये, ये बिल्डिंग बनी होगी शौचालय, कम से कम मेरा मानना है। और दोबारा फिर इसमें पर्यटन से फिर इसमें जो है काम हुआ है, जो जो कि आर से हुआ था, तो इसमें तब से देख रहा हूँ।
विकास कार्यों में भ्रष्टाचार और कमीशन खोरी का बोलबाला इस कदर है कि लाखों रुपए की लागत से बना पुल महज पाँच महीनों में ही जर्जर हालत में पहुँच गया। हम बात कर रहे हैं मसूरी विधानसभा के किमाड़ी रोड स्थित गजलवाड़ी क्षेत्र की, जहाँ 40 लाख रुपए की लागत से 15 मीटर पुल का निर्माण पाँच महीने पहले लोक निर्माण विभाग द्वारा किया गया था, जिसका उद्घाटन क्षेत्रीय विधायक गणेश जोशी और कैबिनेट मंत्री द्वारा किया गया था। लेकिन आज चंद महीनों में इसकी हालत ये हो गई है कि इसमें जगह-जगह सरिये निकल चुके हैं, जिस कारण कोई भी बड़ा हादसा घटित हो सकता है। क्षेत्र में पूर्व प्रधान राकेश शर्मा का कहना है कि काफी प्रयासों के बाद भी इस पुल की स्वीकृति मिल पाई थी और ये पुल पाँच ग्राम सभाओं को जोड़ता है और सैकड़ों लोगों का इस पुल से आना जाना लगा रहता है। उन्होंने कहा कि इसमें पैसों का बंदरबाट हुआ है।
तो आपको बता दें कि सड़कों पर पाँच ग्राम सभाओं को जोड़ने वाला ये पुल किस हालत में पहुँच गया है, आप इसको तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं कि किस तरह से ये पुल अब जर्जर हालत में पहुँच चुका है। 40 लाख की लागत से हालाँकि ये पुल बनाया गया था, लेकिन पाँच महीनों में 40 लाख के लागत से बना ये पुल जर्जर व्यवस्था में पहुँच गया है, जिससे कोई भी बड़ा हादसा किसी भी दिन घटित हो सकता है। कलियर में ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से बाइक सवार बाल बाल बच गया। कलियर के सोहलपुर रोड में बने गड्ढे रोज किसी ना किसी हादसों को अंजाम दे रहे हैं। आए दिन इन गड्ढों में कोई ना कोई हादसा होता रहता है, लेकिन उसके बावजूद भी सड़क नहीं बन पाई है, जिसमें कभी मोटरसाइकिल वाले तो कभी ट्रैक्टर ट्रॉली वाले गड्ढों का शिकार हो जाते हैं। वहीं एक बार फिर ट्रैक्टर ट्रॉली पलट गई। हालाँकि इस हादसे में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है, लेकिन शायद हुक्मरानों द्वारा किसी बड़े हादसे का इंतजार किया जा रहा है। तो गड्ढे किसी भी दिन हादसा, किसी बड़े हादसे का सबब बन सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है, न सड़क निर्माण की ओर किसी भी हुक्मरानों की नजर पहुँच रही है। जिलाधिकारी पौड़ी गढ़वाल कार्यालय में डीएम डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे की अध्यक्षता में जिला खेलकूद प्रोत्साहन समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में खेलकूद प्रोत्साहन के क्षेत्र में सुविधाजनक कार्य योजना बनाए जाने के लिए चर्चा की गई। जिला क्रीड़ा अधिकारी ने समिति के कार्यों और इस साल के कार्य प्रगति की जानकारी दी। उन्होंने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के प्रतिभावान खिलाड़ियों के लिए सुविधा मुहैया कराने की बात रखी। रामनगर में हुई हत्या के मामले में अपराधियों को पकड़ने के लिए उत्तराखंड पुलिस की तलाश लगातार जारी है। बताते चले कि रामनगर पुलिस को बीते दिनों अज्ञात शव मिला था। बताया जा रहा है कि जब पुलिस ने थाना नेहरू में संपर्क किया तब शव की पहचान सलीम अहमद नाम के शख्स के रूप में हुई। सलीम अहमद टैक्सी चलाते थे और बीती 27 जून से नैनीताल जाने के लिए बुकिंग पर निकले थे, लेकिन रास्ते में ही उनकी हत्या कर दी गई और जिस शख्स द्वारा ये बुकिंग कराई गई थी वो शख्स सड़क किनारे शव को फेंक कर गाड़ी और सभी दस्तावेज और मृतक सलीम अहमद का फोन लेकर फरार हो गया। एसपी सिटी सरिता डोभाल ने बताया कि मामले में मुकदमा जन, जनपद नैनीताल में दर्ज किया गया है। फिलहाल आरोपी अभी फरार है, जिन्हें पकड़ने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं।
तो आरोपियों की तलाश जारी है। बता दें कि सलीम अहमद नाम के एक शख्स जो गाड़ी चालक था उसकी किसी ने हत्या कर दी। हालांकि हत्या सलीम अहमद की नैनी, अ, 27 जून से नैनीताल जाने के लिए वो बुकिंग पर निकले थे, इस दौरान की गई। इस हत्या में जो शख्स ने बुकिंग करवाई उस पर शक जा रहा है। वहीं पुलिस ने कार्रवाई करने की बात कही है। पहाड़ समाचार में फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और देखते रहिए Prime tv.